नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम देखेंगे स्थानांतरण पॉलिसी का प्रारूप क्या है और इसे किस प्रकार से अप्लाई करना है। क्या संकुल से इसकी अनुमति लेना है या संकुल और बीओ कार्यालय द्वारा अनुमति लेकर के इसे आगे डीओ कार्यालय से ये कैसे जाएगा, क्या बीओ ऑफिस में ही शिक्षकों को जमा करना, उसके बाद यह डीओ ऑफिस पहुंचेगा। तो ये जानकारी इस वीडियो के अंतर्गत जाने के साथ में कुछ शिक्षकों को समस्या आ रही है कि दो टीचर या तीन टीचर अनिवार्य है, तो इसका कोई आदेश में नहीं दिया गया है और इससे पहले वाले format में दिया गया है। तो 24 तारीख का आप प्रारूप रीड कर लेना, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ में पदों की रिक्ति, कितने पद कौन से स्कूल में रिक्त हैं, तो इसकी जानकारी आज अपडेट हो रही है और कल तक ये अपडेट हो जाएगी, यानी 15 तारीख को ये अपडेट हो जाएगी। तो आप थोड़ा सा 18 तारीख से पहले फॉर्म प्रारूप जमा कर दीजिए और साथ में 15 तारीख को सही रिक्तों की रिक्त पदों की जानकारी देख करके भरिए और इसकी लिंक डायरेक्ट हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, तो उस लिंक के द्वारा आप उस पदों को देख सकते हैं। जैसे कि आज जीरो बता रहा है, उससे पहले अपडेट जानकारी नहीं थी तो कुछ पद बताए जा रहे थे। तो दोस्तों ये सभी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। आप वीडियो को लाइक जरूर करिए। यदि शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट न्यूज आप प्रतिदिन चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो दोस्तों सिंगल पेज का ये format जारी हुआ है कल और इसमें 12 बिंदु में क्या-क्या फिल करना है वो देखेंगे और साथ में एक दूसरा दो पेज का जिसमें 18 बिंदु फिल करना, तो हम दोनों आदेशों को देखेंगे। लेकिन देखा गया है कि अधिकतर जिलों में दो पेज वाला जो format ले रहे हैं, वहीं कुछ जिलों में सिंगल पेज वाला ले रहे हैं। तो इसमें एक स्कूल भरना पड़ता है, उसमें तीन भरना पड़ता है। अब आपके जिला शिक्षा अधिकारी या आपके संकुल पर किस प्रकार का आवेदन ले रहे हैं तो आप अपने वहाँ संकुल केंद्र से पता लगा सकते हो। साथ में इसकी प्रोसेस के लिए आपको संकुल पर जाना होगा और वहीं पर फॉर्म जमा करना हो। आपके लिए डीओ ऑफिस नहीं जाना है, ऐसा अधिकतर स्कूलों में हो रहा है, अधिकतर संकुल केंद्रों पर। तो डीओ के पास आपको आवेदन लेकर के नहीं जाना है। संस्था प्रधान से प्रमाणित करवाने के बाद आप संकुल प्राचार्य के पास आवेदन जमा कर सकते हो। यदि अगर वो फॉरवर्ड करने के बाद आपको दे देते हैं और डायरेक्ट आपको डीओ कार्यालय जाना है तो वहाँ पर आप डीओ कार्यालय में फॉर्म जमा कर देंगे। उसके बाद डीओ इसे ऑनलाइन करेगा अपनी आईडी के द्वारा और इस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बिंदु जो दिए गए हैं, आवेदन, आवेदक का नाम, यूनिक आईडी भरना है इसमें आपको, आवेदक के पिता का नाम, आवेदक का मूल पद, वर्तमान पदस्थ संस्था का नाम, संस्था का डाइस कोड, विकासखंड जिले का नाम, वर्तमान निवास पता, आवेदक का दूरभाष, स्थानांतरण में चाही गई संस्था। तो दोस्तों एक ही संस्था दी है, संस्था में का डाइस कोड, विकासखंड व जिले का नाम, विभागीय जांच है या नहीं, तो ये। और दोस्तों आवेदक का जो दिनांक डालना है, आवेदक के हस्ताक्षर और संस्था प्रधान अथवा संकुल प्राचार्य का सत्यापन। तो आप संकुल प्राचार्य से डायरेक्ट सत्यापन करने के बाद डीओ ऑफिस में जमा कर सकते हो। यदि आपके संकुल प्राचार्य को डीओ ने ऑर्डर कर दिया है तो आप वहीं पर जमा करने के बाद संकुल प्राचार्य इन्हें खुद आगे फॉरवर्ड करेगा। तो दोस्तों अब हम टू पेज के आदेश को जानते हैं और साथ में मैचुअल वाले प्रारूप। तो दोस्तों ये 18 बिंदु का आवेदन है जो कि दो पेज में है और जैसा कि इसमें भी वही दिया गया है, कर्मचारी का नाम, यूनिक आई ट्रेजरी एम्प्लॉय कोड इसमें दिया गया है, वर्तमान मूल पद व विषय, वर्तमान मूल पदांकित संस्था, डाइस कोड, संकुल का नाम, जन्म तिथि, शैक्षणिक व व्यावसायिक योग्यता, विषय जिस पर नियुक्ति की गई है, आयु, वर्तमान संस्था में पदस्थी संस्था में कुल अवधि कितने वर्षों में, गंभीर बीमारी, कोरोना पीड़ित बीमारी का नाम, मेडिकल बोर्ड का नाम। तो दोस्तों इसमें एम्प्लॉय कोड मांगा गया है जो कि अधिक जरूरी है, जैसा कि पिछले उसमें देखा गया था तो ये पिछले वाले उसमें ये चीज़ें नहीं थी। तो मुझे ये टू पेज वाला जो ऑर्डर है वो ऑथेंटिक लग रहा है, आप इसी पर फॉर्मेट बना करके जमा कर सकते हो, लेकिन आप अपने संकुल प्राचार्य या से पूछ सकते हो। वहीं विकलांगता की स्थिति और इसमें गंभीर बीमारी या कोरोना पीड़ित व्यक्ति है तो वो पति पत्नी सेवा में है यदि हाँ तो ये जानकारी देना है। तो ये सभी चीज़ें नए नीति में है, तो ये फॉर्मेट आप टू पेज वाला ही भर करके जमा कर सकते हो। एक दूसरे संशोधित के विरुद्ध प्रशासनिक कार्रवाई, स्थानांतरण में चाहने का कारण और वर्तमान पदस्थ संस्था में कुल छात्रों की संख्या, वर्तमान पदस्थ संस्था में शिक्षक लिपिकों की कुल संख्या। तो उन्नीसवां स्थानांतरण में चाहिए गए स्थान जो कि तीन स्थान आपको भरना है। आवेदक का नाम, संकुल प्राचार्य का प्रमाणीकरण और विकासखंड शिक्षा अधिकारी का प्रमाणीकरण। तो दोस्तों अधिकतर जहां संकुल प्राचार्य का प्रमाणीकरण ही लग रहा है और अगर आपके विकासखंड में ऐसा है तो आप बीओ ऑफिस से भी प्रमाणीकरण ले सकते हो। अब इसके बाद आगे आपको जैसा कि मैंने बताया है, यदि आपका संकुल प्राचार्य रख लेता है फॉर्म आगे की प्रोसेस के लिए तो वो इसे प्रमाणित डीओ के पास आपका भिजवा देगा। और दोस्तों म्यूचुअल तो पारस्परिक स्थानांतरण हेतु आवेदन इस प्रकार का रहेगा, जिसमें एक कर्मचारी दूसरे कर्मचारी से परस्पर स्थानांतरण चाहेगा तो उसमें सभी प्रकार की ये जानकारियाँ भरना है और ये जानकारियाँ भरने के बाद यहाँ पर दोनों के संकुल प्राचार्य के हस्ताक्षर होंगे और हस्ताक्षर होने के बाद ये संकुल प्राचार्य के हस्ताक्षर होने के बाद डीओ ऑफिस जाएगा और बीओ ऑफिस के भी वेरीफाई होने के बाद। तो दोस्तों इस प्रकार का ये जमा कर सकते हो। जहाँ देखा गया है एक ज़िले से जो दूसरे ज़िले में जाना है तो उसके लिए आवेदन आपको ये मंगाना पड़ेगा, जहाँ जिससे म्यूचुअल चाह रहे हो तो उसकी आपको पूरी जानकारी भरना पड़ेगी। तो दोस्तों इस प्रकार से ये आप म्यूचुअल ट्रांसफ़र का भी फॉर्म आवेदन कर सकते हो। कल लेटेस्ट जानकारी के साथ अगला वीडियो मैं लेकर के आ रहा हूँ। दोस्तों यदि आपको यह format पीडीएफ में चाहिए तो आप अपना व्हाट्सएप नंबर हमें इस कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए तो मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा यदि आपके पास उपलब्ध नहीं है। और दोस्तों कमेंट और लाइक करना नहीं भूलिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।